Hi guys, welcome back to our channel car DIY। आज फिर से हाजिर है लेके एक नई DIY वीडियो आप लोगों के लिए। और आज की वीडियो होने वाली है Headlight bulb अपग्रेडेशन के ऊपर। काफ़ी लोग अपनी गाड़ी की हेडलाइट से संतुष्ट नहीं होते, उनको लगता है कि भाई रोशनी कम है और इनकी रोशनी कम लगती है तो उन्हें भाई हाईवे पे ड्राइव करना है जैसे रात में, तो वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता और कहते हैं कि भाई सेफ़ नहीं लगता इतनी कम रोशनी में गाड़ी को चलाना। इवन अगर बात करें टाटा की गाड़ियों की, जैसे कि मेरे पास नेक्सॉन है, इसमें आप देखेंगे तो ड्यूअल चैम्बर हेडलैम्प्स आपको मिलते हैं। ये है हाई बीम जिसके अंदर रिफ्लेक्टर है और ये है लो बीम जिसके अंदर मेरे को प्रोजेक्टर मिलता है। तो मुझे खुद लो बीम पे कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता और लगता है कि भाई लाइट जो है वो काफ़ी कम है, इससे बेहतर लाइट हो सकती है। तो आज की वीडियो इसी चीज़ के ऊपर है। अब देखो, दिक्कत तो हमें पता लग गई, पर इसका Solution क्या है? Solution है इसका Bulb upgrade. अब टाटा की तरफ से कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है कि भाई आप सर्विस सेंटर पे जाके इसके Bulb upgrade करवा लो। इवन अगर आप उनको बोलोगे कि भाई मुझे Bulb upgrade करने हैं तो आपको ये और बोल देंगे कर मत लेना भाई, वारंटी वॉइड हो जाएगी। अब अब क्या करें भाई, जब सर्विस सेंटर ही कह रहा है कि वारंटी वॉइड हो जाएगी तो अब क्या कर सकते हैं? तो मैं आपको ये कहूँगा, देखो सर्विस सेंटर का काम है आपको डराना, वो चाहते हैं कि आप सिर्फ सर्विस सेंटर तक ही लिमिटेड रहो, वहाँ से बाहर मत जाओ। अब मैं आपको यहाँ पे ये सजेस्ट करूँगा कि जो कंपनी ने बल्ब आपको लगा के दिए हैं, जिस रेटिंग के बल्ब आपको लगा के दिए हैं, आप उस स्पेसिफिकेशन में रह के ही बल्ब को अपग्रेड करें। प्लस कोई वायरिंग वगैरह कट मत करें, रेस्ट ऑल इज़ गुड, आप अपग्रेड कर सकते हो, ऐसे वारंटी वगैरह कुछ वॉइड नहीं होती, सब चिल है उसमें। तो अब ये तो पता लग गया अपन को कि भाई गाड़ी में बल्ब अपग्रेड करना है, पर कौन सा बल्ब चूज़ करें ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अपने पास तीन ऑप्शन है, हेलोजन बल्ब, एलईडी या फिर एचआईडी। अब आज की इस वीडियो में मैं अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करूंगा सिर्फ हेलोजन ऑप्शंस के ऊपर कि हेलोजन में हमें क्या-क्या ऑप्शन मिल जाते हैं। तो अपनी जो नेक्सॉन है उसके अंदर हमें एच सेवन बल्ब मिलता है, हाई बीम और लो बीम दोनों में, जो कि 55 वोल्ट्स का है और 12 वोल्ट का है। तो आपको इन रेटिंग्स के अंदर ही रहना है, हायर रेटिंग का बल्ब नहीं चूज़ करना है, क्योंकि जब एक हायर रेटिंग का बल्ब चूज़ करते हो तो उसके हिसाब से आपको वायरिंग भी अपग्रेड करनी पड़ती है। तो अब ये देखते हैं कि हमारे पास क्या ऑप्शन है। तो ऑप्शन रखे हैं सारे यहाँ पे। तो ये है दो Osram के बल्ब और ये है एक्सलाइट के बल्ब यहाँ पे और यहाँ पे। अब ये वाला जो बल्ब है आप देखेंगे 12 वोल्ट 55 वोल्ट्स का है, जो कि अपनी रेटिंग है, जो कंपनी से बल्ब लग के आया था सेम वैसा ही, ये भी वही सेम है। और ये अगर बात करें तो आप यहाँ पे देखेंगे ये 100 वोल्ट्स का है। तो इस बल्ब की मैं बात कर रहा था कि ऐसे बल्ब पे आप ना जाएं, क्योंकि अगर ऐसे बल्ब पे आप जाएंगे तो इसके लिए आपको एक वायरिंग ऐड करनी पड़ेगी रिले के साथ। वो मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ जो भी हम काम करें वो जो कंपनी ने कुछ सोच समझ के ही बल्ब को लगाया है उसके हिसाब से उसी रेटिंग में रह के करें। तो ये बल्ब हम यूज़ नहीं करेंगे।
और ये बल्ब उनके लिए है जो भाई एक वाइटिश लाइट चाहते हैं अपनी गाड़ी से कि भाई जो प्रोजेक्टर है उसमें थोड़ा वाइट की तरफ लाइट का जो कलर टेम्परेचर है वो रहे, तो ये उनके लिए है। तो ये भी साइड में करते हैं। अब ये दो ऑप्शंस हैं। अब इसमें से भी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये है अप टू 200% ब्राइटनेस वाला बल्ब और ये है अप टू 150% ब्राइटनेस वाला बल्ब। तो ऑब्वियसली मैं इनमें से बेस्ट है ये 200% वाला बल्ब। तो आज मैं अपनी गाड़ी में ये लगाऊंगा और इसको लगा के देखेंगे कि भाई सही में कुछ फ़र्क पड़ भी रहा है नहीं पड़ रहा है, क्योंकि अभी कंपनी से आए थे स्टॉक बल्ब वो गाड़ी में लगे हुए हैं। ये इनका रिस्पॉन्स चेक करवाऊंगा, फिर ये चेक करके देखेंगे कि भाई सही मायने में कुछ है भी कि इसमें लिखा है अप टू 200% ब्राइटनेस है, अप टू 150 मीटर्स तक ये लाइट जाएगी और जो इसका कलर टेम्परेचर है वो अप टू प्लस ट्वेंटी परसेंट है। तो यहाँ पे आप इसकी एमआरपी देख सकते हो, चौंतीस सौ इसकी एमआरपी है, एक पेयर मिल जाता है चौंतीस सौ में। एमआरपी भी चेंज होती रहती है, जो मेरे पास है उसकी ये है। और प्लस एक चीज़ और मैंने इसमें देखी कि अगर आप इसमें देखेंगे लाइफ टाइम, तो आप जब अपग्रेड करते हैं किसी चीज़ में तो आपकी उम्मीद रहती है कि उसमें वो बेहतर होगा, पर आप ये देखिए स्टैंडर्ड की लाइफ टाइम ज़्यादा है और इस बल्ब की स्टैंडर्ड बल्ब से हाफ लाइफ है। तो ये मतलब एक चीज़ मुझे अजीब लगी कि भाई लाइफ हाफ है स्टैंडर्ड बल्ब से और इतना महंगा बल्ब है तब भी। तो ये है मेड इन जर्मनी बल्ब है ये। बाकी मैं बॉक्स की इमेज डाल दूंगा, आपको दिख रही होगी अपने स्क्रीन पे। तो अब हमें लाइट टेस्ट करने के लिए एक दीवार चाहिए होती है। बेहतर रहता है कि आपके सामने वाइट दीवार हो, मेरे सामने वाइट दीवार नहीं है तो मैं इसके सामने टेस्ट करूंगा। तो अगर अभी हम हेडलैम्प्स ऑन करें, इस तरीके से मैंने हेडलैम्प्स ऑन कर दिए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमें अपनी headlight का पैटर्न दिखाई दे रहा है और ये लो बीम है। अभी थोड़ा सा और अंधेरा हो जाएगा तो बेहतर समझ में आएगा आपको। तब तक एक दो चीज़ और है जो मैं आपको बता देता हूँ, समझा देता हूँ। तो बोनट कर लिया हमने ओपन, ये है अपनी headlight. इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि headlight के बल्ब कैसे रिप्लेस करने हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आ रहे आई बटन पे क्लिक करके आप पहले वो वीडियो देखो, क्योंकि आपको वो जानना ज़रूरी है कि बल्ब कैसे निकलता है और वापस कैसे लगता है। अब अगर आप headlight देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि headlight के पीछे कुछ भी नहीं है, तो ईजीली आप ये दोनों बल्ब चेंज कर पाओगे। पर अगर आप पैसेंजर साइड की headlight देखोगे तो आप यहाँ पे देखो हाई बीम के पीछे बैटरी लगी हुई है और ये बड़ा टिपिकल हो जाता है इस बल्ब को रिमूव करना। इस बल्ब को रिमूव करने के लिए आपको बैटरी रिमूव करनी ही पड़ेगी। तो एक तरीके से भाई ये एक डिज़ाइन का फ्लो ही हो गया कि बल्ब बदलने के लिए आपको पूरी बैटरी रिमूव करनी पड़ेगी। चलिए खैर वो एक अलग चीज़ है। तो गाइज मेरे दिमाग में एक चीज़ आई कि भाई बल्ब हमारी गाड़ी में एक लगे हुए हैं और एक हम लगाना चाहते हैं जिसके ऊपर लिखा है कि भाई अप टू 200% ब्राइटनेस। तो एक चीज़ मेरे दिमाग में आई, भाई एक ऐप डाउनलोड क्यों ना करी जाए जो कि लाइट की इंटेंसिटी को मेजर करती है। अब इससे ये देखेंगे कि भाई वाकई में कुछ फ़र्क है। मतलब मैं तो एक लेमैन हूँ, मुझे नहीं पता कि भाई 200 ब्राइटनेस क्या होती है, 300% ब्राइटनेस क्या होती है।
तो ये तो देखिए कि भाई जो ये वाला बल्ब है ये इसकी क्या कितनी लाइट इंटेंसिटी बताता है ये वाला ऐप, और इसके बाद वो वाला बल्ब लगा के देखेंगे और उसकी लाइट इंटेंसिटी मेजर करते हैं, ये करते हैं पहले।
तो मैं जल्दी से आपको ये दिखा देता हूँ कि ये जो ऐप है ये कैसे काम करती है। तो जैसे जैसे लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा होती जाती है, जो ये रीडिंग है ये भी बढ़ती जाएगी। लक्स के अंदर होती है ये रीडिंग। तो मैं यहाँ से अभी टॉर्च को ऑन करता हूँ एक बार। तो एक बार टॉर्च को ऑन किया तो आप देख सकते हैं वहाँ पे जो रीडिंग है वो है 158। अब यहाँ से फिर मैंने इंटेंसिटी बढ़ाई तो रीडिंग हो गई 300। एक बार फिर से बढ़ाई तो ऑलमोस्ट 500। एक बार फिर से बढ़ाई तो 550 ऑलमोस्ट। तो इस तरीके से ऐप काम करती है, जैसे जैसे इसकी इंटेंसिटी बढ़ती जाती है ये बढ़ती जाती है। अब ऑफ कर देते हैं एक बार, तो आप फिर से देखिए जो रूम की लाइट है उसकी इंटेंसिटी बता रहा है ये।
अब मैंने गाड़ी को दीवार के बिल्कुल पास लगा दिया है, जो लाइट का सोर्स है वो बिल्कुल कांस्टेंट रहना चाहिए उसका डिस्टेंस। और अब हमें आसानी भी हो जाएगी, मतलब मैं एक पॉइंट मार्क कर लूँगा ये वाला कि भाई यहाँ पे ही हम हर टाइम फ़ोन को इस साइड ही रखेंगे, क्योंकि फ़ोन का सेंसर भी ऊपर नीचे होता है तो जो लाइट की इंटेंसिटी वो कैप्चर करता है वो चेंज होती है। तो ये पॉइंट मार्क कर लेंगे कि यहीं पे रखेंगे और ये मेजर करते हैं कि कुछ फ़र्क सही में है या नहीं है। तो ये हमने ऐप ओपन कर ली और हेडलैम्प्स ऑन कर लिए और ये एक लाइन मैंने यहाँ पे मार्किंग डाल ली है। जो अपने फ़ोन का टॉप है वो इस लाइन के साथ अलाइन करते हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे जो रीडिंग आ रही है वो आ रही है 3090 अप्रॉक्स, क्योंकि चेंज हो रही है। तो 3100 लेते हैं रेफरेंस के लिए, तो 3100 है जो स्टॉक बल्ब है उनकी लाइट इंटेंसिटी। अब बल्ब चेंज करके ट्राई करते हैं। अब हमने दूसरा बल्ब लगा दिया है और इसको मेजर कर रहे हैं यहाँ पे, तो मुझे कोई भी फ़र्क इसमें देखने को नहीं मिला, वही 3000 के आसपास ही आ रही है रीडिंग और सेम पोजीशन पे रखा गया है। तो this is surprising. Bulb change करके मुझे लग रहा था कुछ तो ड्रास्टिक चेंज देखने को मिलेगा लाइट इंटेंसिटी के अंदर। तो एक बार दोनों का हॉटस्पॉट मेजर कर लेते हैं, क्या उसमें कुछ फ़र्क देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। तो ये एक मतलब मेरा समझने का तरीका था, मैंने कि एक बार टेस्ट तो करके देखे, एक ऐप है तो उसको यूज़ तो करें। तो ये है अपना ओसराम का बल्ब 200% ब्राइटनेस वाला और ये है अपना स्टॉक बल्ब। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा ब्लूइश नहीं है बट कहीं कहीं पे थोड़ी कोटिंग है, प्लस ऊपर इसमें क्रोम की कोटिंग है कैप पे और इसमें नॉर्मल ब्लैक कोटिंग है। तो अब मैं जो पैसेंजर साइड है उस साइड भी ये ओसराम वाला बल्ब लगा रहा हूँ, क्योंकि ऐप से तो हमने देखा बट रियल लाइफ में सही में कुछ फ़र्क है, रोड पे कुछ देखने को मिलेगा डिफरेंस, वो चेक करना है। तो दोनों बल्ब मैंने अपग्रेड कर लिए हैं ओसराम 200% में।
और अब इनका देखेंगे, थोड़ी सी गाड़ी पीछे करूंगा पहले और फिर आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि यहाँ पे कैसा रिस्पॉन्स है। फिर गाड़ी थोड़ा सा चला के देखेंगे कि सही में कुछ फ़र्क है या नहीं है। दोनों आपको साइड बाय साइड पैरेलल चलती हुई दिखेंगी। तो सामने कुछ ऐसा रिस्पॉन्स है इस लाइट का। पैरेलली आप देख पा रहे होंगे दोनों लाइटें कि किसका कैसा रिस्पॉन्स है। तो गाइज अब बात करते हैं Verdict की। तो जो ये लाइट है Osram Night Breaker 200, ये मुझे पसंद नहीं आई। रीजन है इसकी कॉस्ट। तो चौंतीस सौ रुपए है इसकी एमआरपी, जो कि इसकी परफॉर्मेंस को बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करती है। अगर बात करें परफॉर्मेंस की, तो हाँ, जो हमारे स्टॉक बल्ब है गाड़ी के अंदर, उससे ज्यादा दूर तक इसकी रोशनी जाती है। अगर बात करें ब्राइटनेस की, तो भाई बिल्कुल भी 200% मोर ब्राइटनेस मुझे इसकी नहीं लगी। ब्राइटनेस मुझे लगा 40-50% ही ज्यादा होगी अपने स्टॉक बल्ब से। और अगर बात करें इसकी लाइफ की, तो भाई आधी लाइफ है इसकी स्टैंडर्ड बल्ब से, तो इतने पैसे मैं क्यों खर्च करूंगा। अगर बात करें नॉर्मल, अ, बल्ब की जो हमारी गाड़ी में लग के आता है, तो आफ्टर मार्केट में वो आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपए में आराम से मिल जाएगा। और जो इसकी कॉस्ट है चौंतीस सौ, चौंतीस सौ में तो भाई एलईडी के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, या फिर थोड़ा और पैसा लगा के हम अच्छे एलईडी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो इस पे क्यों जाएंगे हम? तो भाई मेरा आंसर है नो, मैं ये कमेंट बिल्कुल भी नहीं करता हूं, मुझे ये पसंद नहीं आए। अब हम फिर से उसी सिचुएशन में फंस गए हैं कि भाई हमारे बल्ब तो अपग्रेड हुए नहीं है। मुझे इनसे काफी ज्यादा एक्सपेक्टेशन थी कि परफॉर्मेंस काफी अच्छी होगी, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। अब मैं एलईडी में अपग्रेड करूंगा, जल्दी मैं एलईडी के ऊपर भी वीडियो लेके आ रहा हूं। अगर आपने हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है अभी तक, तो जल्दी से SCRIBE कर लें, ताकि जब मैं वो एलईडी वाली वीडियो डालूं तो आप मिस ना करें। Thank you.